Millat Times में आपका स्वागत है। मैं Asrar Ahamd. एक बहुत ही दुख भरी खबर ये है कि भारतीय इंजीनियर सेवा आईएएस के एक अधिकारी Subhan अली 22 जून से लापता हैं। वो बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन में इंजीनियर थे। उनकी तैनाती Leh और कारगिल में थी। 22 जून को वो लॉन्स नायक पालविंदर सिंह के साथ भारत चीन पर बन रही सड़क का निरीक्षण करने गए थे। कहा जा रहा है कि उनकी जिप्सी बेकाबू होकर खाई में गिर गई थी। उसके बाद से उनका कोई पता नहीं चला है। अभी तक उनका शव भी बरामद नहीं हुआ है। उनके परिवार को अभी भी उनका इंतज़ार है। उत्तर प्रदेश के बलरामपुर ज़िले के निवासी Subhan का परिवार बहुत ही परेशान है। वे हर पल एक भयानक पीड़ा से गुजर रहे हैं। उन्हें यकीन नहीं हो रहा है Subhan अब इस दुनिया में है भी या नहीं। परिवार का कहना है कि अगर हादसे में उनकी मौत भी हो गई है तो सरकार उनका शव लाकर दे दे ताकि उन लोगों को तसल्ली हो सके। जब तक वो जिंदा या उनका शव नहीं मिलता वे लोग दो राहे पर जीते रहेंगे। वो लोग जिंदगी और मौत के दहाने पर जीते रहेंगे। सरकार के प्रयास से नाखुश होकर Subhan के पिता रमज़ान अली ने आरोप लगाया है कि सरकार Subhan को ढूंढने के पर्याप्त उपाय नहीं कर रही है। वे केंद्र सरकार के प्रयास से नाखुश हैं। गांव वालों ने इस घटना की सीबीआई जांच की मांग की है। रमज़ान अली का कहना है कि जब तक वे अपने बेटे को जिंदा या मुर्दा नहीं देख लेते तब तक उनकी सांसें भी अटकी रहेंगी। उनके बड़े भाई का कहना है कि अगर 24 तारीख तक उनके भाई का पता नहीं चला तो पूरे परिवार के साथ वो भूख हड़ताल पर आ जाएंगे। और उनके भाई ने एनडीआरएफ पर सवाल उठाते हुए Subhan के भाई शाबान अली ने कहा कि आर्मी और Leh प्रशासन मिलकर भी उनके भाई का शव 60 किलोमीटर के दायरे में नहीं खोज पाया। उनका कहना है कि घटना की जानकारी होने पर वो Leh गए, वहां एनडीआरएफ के अधिकारियों से मिले। अधिकारियों ने उनसे कहा कि जमा देने वाले तापमान में पानी में उनका शव खोजना बहुत ही कठिन हो रहा है। शाबान ने सवाल उठाया कि अगर कठिन समय में एनडीआरएफ काम नहीं कर सकती तो उनके होने का क्या फ़ायदा है। अब आइए देखते हैं कि Subhan अली हैं कौन। बलरामपुर के छोटे से गांव जयनगर के रहने वाले Subhan ने आईआईटी दिल्ली से इंजीनियरिंग की। उन्होंने आईएएस प्रवेश परीक्षा में ऑल India 24वीं रैंक पाई थी। 2018 में उन्होंने केंद्रीय लोक सेवा आयोग की इंजीनियरिंग सेवा की परीक्षा भी पास की। उन्होंने आईआईटी दिल्ली से सिविल इंजीनियरिंग में एमटेक किया था। उन्हें दिल्ली डेवलपमेंट अथॉरिटी में तैनाती मिली थी। अप्रैल में उन्हें कारगिल इलाके में भेजा गया था। यहाँ पर भारत चीन बॉर्डर पर चल रहे कंस्ट्रक्शन का काम वो देख रहे थे। इनके पिताजी सिलाई का काम करते थे, सिलाई का काम कर करके अपने बेटे को आईएएस बनाए और अब वो 24 दिन से या 22 दिन से लापता है, लेकिन अभी भी उनका कुछ पता नहीं चल सका है। भारत सरकार उनके खोजने का कोई पर्याप्त उपाय नहीं कर रही है और अफसोस की बात यह कि हमारी मेन स्ट्रीम मीडिया जो है कहीं भी इनकी खबर नहीं चली कि Subhan अली की खोज की जा सके। भारतीय मीडिया कोई एक जानवर मर जाता है तो तीन तीन चार चार दिन तक एक बहस चलती है, लेकिन एक आईएएस अधिकारी और चौबीसवीं रैंक पाने वाला अधिकारी अभी तक लापता है। वो देश की सुरक्षा में लगा हुआ था, लेकिन फिर भी भारतीय मीडिया उनके लापता होने पर या उनके खोजने पर कोई भी सवाल नहीं उठा रही है। उनके परिवार का रो रो कर बुरा हाल है। उनके भाई वीडियो के ज़रिए लगातार मीडिया से ये अपील कर रहे हैं कि मेरे भाई के लिए अपील कीजिए, गवर्नमेंट ऑफ India से ये अपील कीजिए कि वो मेरे भाई का पता लगाए, लेकिन गवर्नमेंट ऑफ India एकदम चुपचाप बैठी हुई है। और भारतीय मीडिया की जब अमिताभ बच्चन को कोरोना हो जा रहा है, उनकी रिपोर्ट पॉजिटिव आ जा रही है, वो अस्पताल में क्या कर रहे हैं, क्या खा रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं, वो सारी चीज़ें कवरेज कर रही है, लेकिन एक अधिकारी की अभी तक कोई कवरेज मेन स्ट्रीम मीडिया में नहीं दिखाई दी।